2018 के विधानसभा चुनावों में मोदी तुझसे बैर नहीं, वसुंधरा तेरी खैर नहीं के नारे ने राजस्थान में वसुंधरा राज का दी एंड कर दिया था। विधानसभा चुनावों के वक्त ये नारा ऐसा गूंजा था कि वसुंधरा राजे बीजेपी की सरकार राजस्थान में आने के बावजूद अपने सियासी वजूद को पहले की तरह बरकरार नहीं रख पाई और मानो राजस्थान में बीजेपी के मार्गदर्शक मंडल में चली गई हूं। खैर, आज बात वसुंधरा राजे की नहीं बल्कि जोधपुर से बीजेपी सांसद gajendra singh shekhawat की। पूरे देश के साथ साथ राजस्थान में भी लोकसभा चुनावों के लिए सियासी दल अपने कड़ी कांटे कसने में लगे हैं। राजस्थान में इस बार माना जा रहा है कि बीजेपी बड़े पैमाने पर टिकटों में फेरबदल करने का इरादा बना रही है। वहीं जोधपुर लोकसभा सीट पर केंद्रीय मंत्री gajendra singh shekhawat की मुश्किल बढ़ गई है। दरअसल जोधपुर में केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के विरोध वाले पोस्टर नजर आने लगे हैं। इन तस्वीरों को देखिए, जोधपुर से आई ये तस्वीरें और इन तस्वीरों में दिख रहे पोस्टर्स पर केंद्रीय मंत्री के विरोध को आसानी से समझा जा सकता है। हालांकि ये पोस्टर्स किसने चिपकाए हैं इसके बारे में बहुत स्पष्ट जानकारी तो नहीं मिल पाई, लेकिन इन पोस्टर्स में जिस तरह से पीएम मोदी से नाराजगी न होने की बात लिखी गई, उससे साफ है कि बीजेपी में भी लोकसभा चुनावों के टिकटों को लेकर घमासान मचा है। किसी पोस्टर में लिखा है मोदी जी से प्यार, शेखावत से इनकार, तो किसी पर लिखा है मोदी जी फिर से चाहिए, शेखावत नहीं चाहिए। जाहिर है इन नारों की तासीर बिल्कुल वैसी ही नजर आती है जैसा कि साल 2018 में राजे के खिलाफ उठे आक्रोश में दिखाई और सुनाई पड़ती थी। अब जोधपुर में केंद्रीय मंत्री के इस विरोध के चलते उनकी मुश्किल चारों तरफ से बढ़ती नजर आ रही है। केंद्रीय मंत्री के विरोध में लगे पोस्टर तो बीजेपी में चल रहा टिकटों में बदलाव पर मंथन। वहीं एक पहलू ये भी कि पूर्व सीएम ashok gehlot भी लोकसभा चुनावों में ताल ठोककर बढ़ा सकते हैं gajendra singh shekhawat की टेंशन।